जब भगवान पकाता है तो आप धुआ नहीं देखते हैं। दोस्त वो है जिसके साथ आप रास्ता शेयर करते हैं। जो लकडी पहले से ही आग से उत्तेजित हुआ हो, उसे जलना मुश्किल नहीं होता है। अच्छे चरित्र के साथ बदसूर्ती भी सुन्दर्ता से बहतर है। जब भीतर कोई दुश्मन नहीं होता है, तो बाहर के दुश्मन आपको चोट नहीं पहुचा सकते। नफरक का इलाज के लिए कोई दवाई नहीं है। परिवार एक जंगल की तरह है, जब आप बाहर होते हैं, तब यह घने लगते हैं, जब आप अंदर होते हैं, तो आप देखते हैं कि हर एक पेड की जगह होती है। कोशिश करके असफल होना आलस नहीं है। छड़ी एक बंडल में हो तो वो अटूट होता है। जो महान लोगों को सम्मान देता है, वो महानता के लिए अपना रास्ता बना देता है। शांत समुद्र दक्ष नाविक नहीं बना पाते हैं। किसी के द्वारा कहा जाना और खुद से देखना अलग चीजे हैं। एक एकल लकडी धुआ दे सकता है, यह जला नहीं देगा। धैर्य एक खूबसूरत बच्चे की मा है। लिंका क्रोध योनी को नश्ट नहीं करता। जो राख फिंकता है, उसी के मुह पर ही वापस उड़के गिरता है। बस एक ही छट पर बारिश नहीं होती है। केवल एक मूर्ख ही दोनों पैरों से नदी की गहराई को मापता है। सच्चे दोस्तों के बीच साथ में पानी पीने से भी मीठा लगता है। बच्चा अपनी मा के स्तनों से खेल सकता है, लेकिन पिता के अंडकोश से नहीं। प्रसूती वाड में कोई कुमबारी नहीं है। कम बोलना और ज्यादा सुनना चाहिए। सुन्दर स्त्री से विवाह करने वाला पुरुश और सडक के किनारे मक्का उगाने वाले किसान की एक ही समस्या होती है। ज्यान की कमी रात के अंधेरे से भी गहरा है। रेंगते रेंगते एक बच्चा खड़ा होना सीखता है। एक जूट हजार सच्चाई को नश्ट कर दिता है। ज़दी आप समाधान का हिस्सा नहीं है, तो आप समस्या का हिस्सा है। काम मारता नहीं है, बलकि चिंता हमें मारता है। जब आप किसी महिला को अपने पैर खोल कर बैठी देखें, तो उसे कभी भी पैर बंद करने के लिए न कहें, क्योंकि आप उसकी ताजी हवा के स्रोत को नहीं जानते हैं। यदि आप जल्दी जाना चाहते हैं, तो अकेले चले जाएं। यदि आप दूर जाना चाहते हैं, तो एक साथ जाएं। अपने हाथ में एक कोड़ा पकड़के कुट्टे को मत बुलां। जो आज के लिए तयार है, कल उसका होता है। यहां तक कि सबसे अच्छा बरतन भी खाना नहीं बना सकता।